नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके चैनल News 24 rj Hindi में। आज का वीडियो आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है। दोस्तों, जैसा कि सरपंच के चुनाव के साथ साथ प्रधान के चुनाव होने हैं, जिसे एमपीएस भी कहा जाता है, लेकिन दोस्तों कब तक चुनाव होंगे आज इस वीडियो में पूरी जानकारी देंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें और आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। दोस्तों देखिए, प्रधान के चुनाव लड़ने वालों के लिए और क्योंकि दोस्तों प्रधान के चुनाव हर पाँच साल में सरपंच के चुनाव के साथ होते हैं, मगर अब की बार बहुत ही बुरा हुआ है, क्योंकि दोस्तों सरपंच के जो चुनाव लेट हुए हैं और प्रधान के चुनाव भी लेट हो गए हैं। बड़ी खबर आई थी, आपको बता देता हूं दोबारा। लॉटरी प्रक्रिया की खबर सुन प्रधान बनने का रातों रात सपना संजोने वालों का सपना फिर टूट गया है। वहीं पूर्व लॉटरी से आरक्षित सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी में जुटे दावेदारों के चेहरों पर खुशी की लहर है, क्योंकि प्रधान पद की सीटों के आरक्षण में कोई बदलाव नहीं हुआ है। दरअसल पंचायती राज चुनाव 2020 को लेकर जिले की 15 पंचायत समिति के प्रधान पद तथा चार पंचायत समितियों के वार्डों की दोबारा आरक्षण लॉटरी मंगलवार को जिला कलेक्टर सभागार में निकाली गई। तहसीलदार निर्वाचन रुगाराम सेन ने बताया कि पुनर्गठन व नवसर्जन के बाद जिले में पंचायत समितियों की संख्या चौदह से बढ़कर पंद्रह हो गई है। ऐसे में पहली बार जिला में जिले में पंद्रह प्रधान चुने जाएंगे। आपको बता देता हूं, हर पंचायत में एक प्रधान होता है, वो आप सभी को पता है। पहले तो इसमें पार्टी वाइज पार्टी होती थी, जैसे बीजेपी है, कांग्रेस है, वो दोनों अपने उम्मीदवार उतारती है। इसमें भी कम से कम 21 साल उम्र होती है और मिनिमम दसवीं पास माना जाता है। 24 तारीख को सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था, उसके आने के बाद अब इन चुनावों में टाइम लग सकता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।